न कर्तृत्वं न कर्माणि लोकस्य सृजति प्रभुः, न कर्मफल संयोगम स्वभावस्तु प्रवर्तते। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज मंगलवार के कार्यक्रम में देवगुरु बृहस्पति को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण ग्रह माना जाता है चंद्रमा के बाद। आज उनसे चर्चा करूंगा आप लोगों से कि कैसे उन्हें अगर कुंडली में कमजोर हो तो उनके उपाय क्या-क्या हो सकते हैं। अगर वो कुंडली में कमजोर हों तो वस्तुतः उनके कई उपाय हो सकते हैं, लेकिन आ, मैंने जो लोगों पे अप्लाई होते हुए देखा है उसमें अपना अनुभव मैंने जो कुछ पाया है उसको बताने वाला हूं, तो बन के रहिएगा। सबसे पहले आप लोग जो भी ज्योतिष को समझते हैं, ज्योतिष को जानने की इच्छा रखते हैं, ज्योतिष का आदर करते हैं, सम्मान करते हैं, माता-पिता का आदर करते हैं और हमारे धर्म ग्रंथों का अपने माथे पे उसे अपना स्थान देते हैं, उसे स्थान देते हैं, उसका निरंतर जो है वो अध्ययन अध्यापन में अपना समय व्यतीत करते हैं, उन सभी लोगों को मैं प्रणाम करता हूं और नतमस्तक हूं उनके आगे। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कहीं ना जाइएगा, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ भी बताने वाला हूं। आरंभ करते हैं आज का कार्यक्रम। अब आपको सीधे विषय पे लेके आता हूं। यह विषय बड़ा गंभीर हो सकता है और है भी। वस्तुतः सबसे बड़ी बात है कि जब कभी भी किसी भी व्यक्ति की कुंडली में, पहले हम गुरु की महत्ता को समझ लें, अगर मैं थोड़ी सी अगर उसके ऊपर भूमिका बता दूं तो चंद्रमा के बाद सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण अगर कोई ग्रह होता है तो वो देवगुरु बृहस्पति ही होते हैं, क्योंकि चंद्रमा व्यक्ति का मन है और व्यक्ति का स्वभाव जो है वो गुरु के ऊपर निर्भर करता है। लग्नेश चाहे कोई भी बनते हो, अगर देवगुरु बृहस्पति कुंडली में कमजोर हो रहे होंगे तो निसंदेह स्वभाव में अंतर होता है और आप उसके सदृश नहीं हो सकते जो वास्तव में आपके लग्नेश की प्रवृत्ति है। स्वभाव का मालिक लग्नेश होता है, व्यक्ति के प्रभाव का मालिक लग्नेश होता है। और एक बात बताऊं, एक बात बताता हूं आपको, थोड़ा अजीब लगेगा, पर मेरे गुरुजी कहा करते थे लग्नेश हिजड़ा होता है। हाँ हाँ, अजीब है ये बात, पर अजीब है और ये बिल्कुल सही भी है। लग्नेश हिजड़ा होता है, ऐसा क्यों कहा, इसको समझिएगा। लग्न के अधिपति का अपना कोई विशेष या लग्न का कोई रोल नहीं होता। ये बड़ी गंभीर बात है, इसको समझना। मैं जो वास्तव में कहना चाह रहा हूं उसको आप समझना, अर्थ को पकड़ने का प्रयास करना। वो हिजड़ा क्यों कहा गया है, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं।
लग्नेश हिजड़ा होता है, इसका मतलब यह है कि उसकी अपनी कोई प्रवृत्ति नहीं है। वो जिस भाव में बैठा, जिससे देखा गया और जैसा पर्यावरण जिस राशि में बैठा है वैसा धारण कर लिया। अब आप अगर shani के लग्न से आते हो, मकर या कुंभ, तो आपके ऊपर थोड़े से प्रभाव shani के भी रहेंगे। वो shani जहां बैठे हैं आपके ऊपर थोड़े से प्रभाव उसके भी रहेंगे। आपके shani की कुंडली में, आपकी कुंडली में जो shani को देख रहा होगा उससे भी प्रभावित होगे और साथ ही साथ आप अब बहुत तरीके से मिक्सचर बन जाओगे और किसी एक चीज से कभी भी प्रभावित होकर के आप नहीं रहोगे। किसी भी व्यक्ति का जीवन सिर्फ एक चीज से प्रभावित नहीं होता है। बड़ी गंभीर बात है, किसी भी व्यक्ति का जीवन किसी एक चीज से प्रभावित होकर के नहीं रहता है, प्रत्युत वो कई चीजों से प्रभावित होता हुआ उसका जीवन आगे बढ़ता है और साथ ही साथ उस पे किसी एक चीज से एक चीज का प्रभाव, किसी एक व्यक्ति का प्रभाव, किसी एक परिस्थिति का प्रभाव, किसी खास पर्यावरण का प्रभाव अधिक होता है। कमोबेश हो सकता है पर एक जैसा नहीं। जैसे आपको एक बात और भी बताऊं, मान लीजिए आपकी कुंडली है और लग्न में ही चंद्रमा बैठ गए, ध्यान से समझना, लग्न में ही चंद्रमा बैठ गए और वही चंद्रमा अगर <clears throat> पिता भाव के अधिपति हो, अगर मान लीजिए चंद्रमा पिता भाव के अधिपति हैं और वही चंद्रमा जाकर के लग्न में बैठ गए, अब क्या होगा इसका अर्थ? अब इसका अर्थ दो निकलेगा। एक कि वो चूंकि पिता भाव के अधिपति हैं तो व्यक्ति के स्वभाव में पिता के सदृश स्वभावों को वो व्यक्ति रखने वाला होगा। अब उसके अंदर जो स्वभाव होगा, जैसा भी स्वभाव हो, उठने बैठने चलने बात करने विचार करने, विचारों की जो है स्वतंत्रता और किसी भी चीज का प्रभाव अब उस व्यक्ति के ऊपर उसके पिता से होते हुए उस पे आएंगे। लेकिन चूंकि चंद्रमा माता का कारक होता है और इमोशन का कारक होता है, और चूंकि अगर वो लग्न में बैठ रहा है, इस वजह से व्यक्ति मातृत्व के गुणों को रखने वाला शुद्ध और सरल इंसान भी होगा। लेकिन अब अगर उसी लग्न पे rahu का प्रभाव हो जाएगा तो वो कई तरीके से अब चंद्रमा को अनकंट्रोल भी करेगा और वो चंद्रमा को कई तरीके से विक्षिप्त करने का कारण भी बन जाएगा। बात को समझना बड़ी गंभीरता से, इतना आसान नहीं है लग्न के अर्थ को स्पष्ट कर लेना। पर मेरी बात इसकी नहीं है। मैं जो बात करने आपके पास आया हूं और जिस चीज को मैं आपको रिपोर्ट करना चाहता हूं वो सीधी सी बात यह है कि आज हमारी चर्चा देवगुरु बृहस्पति को लेकर होने वाली है कि अगर वो कुंडली में कमजोर हो रहे हैं, जैसे मैंने यहां कमजोर बिठाया है, और इससे ज्यादा कमजोर वो क्या हो सकते हैं कि लग्न में बैठे हैं और पापकर्तरी में हैं और मकर लग्न की कुंडली बनी है जहां वो बहुत अच्छे भावों के अधिपति भी नहीं होते हैं, तो ये तो खैर मकर लग्न की बात रही।
पर अगर वो किसी ऐसे भाव के अधिपति हैं जो अच्छे भाव के अधिपति, मान लो केंद्र के हो गए या त्रिकोण के अधिपति हो गए, और फिर भी वो नीच के होकर के बैठ गए या पाप कर्तरी में फंस गए, जैसे यहां rahu और shani के मध्य में ये विचार कर रहे हैं, या फिर उसके ऊपर किसी और अन्य छठे आठवें बारहवें भाव के अधिपति की दृष्टि पड़ गई, वो पीड़ित है, परेशान है, चिंतित है, व्यथित है, <clears throat> और साथ ही साथ यहीं पे सूर्य भी बैठ जाते मान लो, तो अस्त भी हो जाते। अब जितना बुरा होना था वो गुरु के साथ हो गया। तो अब इस तरीके से हम गुरु को कैसे ठीक करने का प्रयास करेंगे? मूलतः एक बात और है जो आपको समझाना चाहूंगा कि वैसे तो देव गुरु बृहस्पति सिर्फ aradhana से ठीक हो जाते हैं, लेकिन उत्तमोत्तम aradhana सिर्फ दो ही है। देव गुरु बृहस्पति को ठीक करने के आपको कई तरीके के उपाय इंटरनेट पे मिल जाएंगे। अगर कई तरीके का उपाय ढूंढते हो तो ये कार्यक्रम मत देखो, किसी दूसरे का देख लो। लेकिन वास्तव में मैंने जो, मैं ज्योतिषीय उपाय नहीं बता रहा ना, ये ज्योतिषीय उपाय नहीं है, ये मैंने लोगों के ऊपर घटित होते और खुद के ऊपर अप्लाई होते देखा है, इस वजह से आपको बता रहा हूं। तो देव गुरु बृहस्पति को ठीक करना है तो मात्र दो काम करो, सिर्फ दो काम। एक, ekadashi के व्रत का आरंभ कर दो। हां, ekadashi के व्रत को नियम से करना शुरू करिए, नियम से। और उससे भी महत्वपूर्ण तरीके से अगर हो सके तो अगर आप गृहस्थ में हो तो कृष्ण पक्ष वाला ekadashi ज्यादा बढ़िया रहेगा। अगर कुछ और बेहतर करना चाहते हो तो उससे भी बढ़िया कि दोनों पक्ष कर लो, और नहीं तो अगर व्यवसायिक वर्ग के हो तो शुक्ल पक्ष वाला कर लो। अगर नौकरी करते हो, नौकरी पेशा व्यक्ति हो तो आप कृष्ण पक्ष वाला कर लो। अगर अपना खुद का व्यवसाय करते हो तो शुक्ल पक्ष का कर लो। पर उससे ज्यादा महत्वपूर्ण यह होगा कि आप ekadashi का पारण बहुत महत्वपूर्ण तरीके से करना होगा, उसको बहुत ही सजगता से करना होता है मुहूर्त में। और ऐसा नहीं है कि किसी भी तरीके से ग्रामीण क्षेत्र में लोग कई तरीके का उसमें जो है वो प्रश्न चिन्ह लगा देते हैं कि ये ठीक नहीं है, वो बेठीक है। ऐसा नहीं है, वो बिल्कुल हमेशा ही ठीक रहता है। परमात्मा के निमित्त अगर आपने अन्न छोड़े हैं और उसको दान दिया है और उसमें उपवास की स्थिति बरती है तो निसंदेह वो कभी भी कमजोर नहीं है। हाँ, हालांकि ग्रंथ ये भी बात कहते हैं, जैसे कुछ ऐसे ग्रंथ हैं जहां पे उसमें एक शुद्ध ekadashi के बारे में चर्चाएं की गई हैं, पर हमारी बात वहां नहीं हो रही है। मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूं कि देवगुरु बृहस्पति को ठीक करने का सबसे साधारण और सबसे बहुमूल्य उपाय ekadashi का व्रत करना शुरू, और द्वादशी के दिन उस व्रत का समर्पण परमात्मा के चरण कमलों में रख दो। और दूसरी बात कि अगर देवगुरु बृहस्पति कमजोर हैं तो सबसे ज्यादा दान की संख्या बढ़ा दो। कुछ भी दान का मतलब कुछ भी दान होता है, मिट्टी, जल, मीठा जल, पुष्प की माला, कुछ नहीं है तो बालू दान कर दो। दानम दुर्गति नाशनम। अगर दान के और लाभ के दृष्टिकोण से जो दान दिया जाता है वो कभी फलीभूत नहीं होता है, लेकिन जो दान वास्तव में बिना किसी लोभ के और बिना किसी इच्छा की प्राप्ति और उसके कर्म के फल, वो जो आपने काम किया, अगर उसके फल को इच्छित करके अगर कोई भी दान दिया है उसका फल भी नहीं मिलने वाला। लेकिन इतनी बात यहां भी कही गई है कि जो दान दिए जाते हैं वो निसंदेह बिना फल के नहीं होते, वो फल प्राप्त करवाते ही करवाते हैं। ये दोनों ही बातें हैं। अब ये व्यक्ति विशेष के स्थिति पे निर्भर करता है। ये पहला उपाय। और देवगुरु बृहस्पति को ठीक करना है तो दूसरा और सबसे बढ़िया बेहतर उपाय, सब, अब इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है। किसी एक मंदिर को पकड़ लो, कोई एक मंदिर आपके आसपास जो भी मंदिर हो, चाहे शिव जी का हो, चाहे हनुमान जी का हो, चाहे माता जी का हो, किसी का भी मंदिर हो, आप प्रत्येक दिन अपने घर से स्नान करके थैले में पूजा का कपड़ा लो, बर्तन ले लो और चुपचाप उस मंदिर में सुबह सुबह चले जाइए। कोई बहुत आवश्यक नहीं कि वो बहुत बड़ा कोई मंदिर हो, प्रतिष्ठित हो, कोई आवश्यक नहीं, वो छोटा मंदिर भी हो सकता है। और वहां जाकर के उस मंदिर को प्रत्येक दिन धोने का काम शुरू कर दो। मंदिर को धो करके पूजा करना अगर है तो पूजा कर लीजिए और वहीं बैठ करके पूजा कर लीजिए। जो भी आप मंत्र जपते हो उसी मंदिर में जाकर के मंत्र जप और मंदिर को धोने का काम। इससे बेहतर गुरु को ठीक करने का उपाय कुछ हो ही नहीं सकता है। गारंटी है, गारंटी लिख के देता हूं nakul Parashara का सिग्नेचर। इससे बढ़िया अगर कुछ उपाय गुरु को ठीक करने का हो तो कोई मुझे बता दे, कोई मुझे बता दे। इससे बेहतर उपाय कुछ हो ही नहीं सकता है देवगुरु बृहस्पति को ठीक करने का। वो सीधा सा प्रमाण मैं हूं। ये जरूरी है। और ये करना, आप कितना पता नहीं क्या क्या करते हो। कोई बोलता है pukhraj दान कर दो, कोई बोलता है ये दान कर दो, कोई बोलता है वो दान कर दो, कोई बोलता है ये कर दो। अरे भाई कुछ ना करो, ये दो काम कर लो, ekadashi शुरू कर दो और मंदिर धोने का काम। इससे ज्यादा बेहतर काम कुछ हो ही नहीं सकता है गुरु को ठीक करने का, प्रमाणिक है। अब कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के पांचवें अध्याय के चौदहवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? स्वभाव ही बरत रहा है। हाँ हाँ, स्वभाव ही बरत रहा है। मतलब क्या है? व्यक्ति जैसे स्वभावों का पालन, जैसे स्वभावों का पोषण और जैसे स्वभावों का कर्ता होता है, उसी के सदृश उसके कर्मों का फल उसे प्राप्त होता है। आप अगर बुरे स्वभाव को रखने वाले हो, इसीलिए मैं बात संस्कारों की ज्यादा करता हूं। संस्कार से ही स्वभाव का निर्माण होता है। जो व्यक्ति और पुरुष संस्कार से विहीन है, वो स्वभाव से विहीन और विमुख होंगे ही, और वो सिर्फ देहधारी पशु के सदृश पुरुष है। वो साक्षात पशु तो नहीं है, लेकिन हां वो पशु से कम भी नहीं है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। देवगुरु बृहस्पति को ठीक करने का जो उपाय बताया है उत्कृष्ट है और वही सबसे सरल है और सबसे बेहतर। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।